हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है अपने इस पॉजिटिव परिवार में। कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि इग्नू में percentage कैसे कैलकुलेट करते हैं, असाइनमेंट के कितने percentage मार्क ऐड होते हैं फाइनल रिजल्ट में। वीडियो के लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कि Practical, Internship, Project की percentage निकालने का फॉर्मेट कैसा होता है। तो चलो शुरू करते हैं आज की वीडियो। यहाँ पे कोर्स कोड दिया हुआ है, उसके बाद असाइनमेंट मार्क, थ्योरी मार्क दिए हुए हैं। Percentage calculate करते वक्त असाइनमेंट के 30% मार्क काउंट होते हैं और थ्योरी एग्जाम के 70% मार्क। यहाँ पे हमें 94 मार्क के 30% निकालना पड़ेगा और 64 मार्क के 70% निकालना पड़ेगा। तो चलो कैलकुलेशन करके देखते हैं। 94 into 30 divided by 100। So friend, यहाँ पे आंसर 28.2 आया है, बट आपको पॉइंट फॉर्मेट में नहीं लिखना है, इसे आपको राउंड ऑफ करके लिखना है। 28.2 का राउंड ऑफ होगा 28। अगर पॉइंट पाँच से कम आ रहा है तो उसे वही नंबर लिखना पड़ेगा। अगर 28.5 रहता तो उसे हम राउंड ऑफ करके 29 ऐसा लिखते। तो फ्रेंड, यहाँ पे 28 लिख लेते हैं। अभी थ्योरी, एक थ्योरी पेपर का देखते हैं। 64 into 70 divided by 100। So friend, यहाँ पे आंसर 44.8 आया है, तो ये राउंड ऑफ करके 45 हो जाएगा क्योंकि पॉइंट पाँच से ज़्यादा है। तो यहाँ पे 45 लिख लेते हैं और इनकी एडिशन करते हैं, 45 प्लस 28, तो ये हो गया 73, मतलब 73 मार्क हो गए टोटल 100 आउट ऑफ। अभी नेक्स्ट देखते हैं, 69 into 30 divided by 100। So friend, यहाँ पे आंसर 20.7 आया है, राउंड ऑफ करके ये 21 हो जाएगा क्योंकि पाँच पॉइंट फाइव से ज़्यादा है। अभी नेक्स्ट थ्योरी के मार्क देखते हैं, 48 into 70 divided by 100। तो फ्रेंड यहाँ पे आंसर 33.6 आया है, तो इसे राउंड अप करके 34 लिख लेंगे। इन दोनों की एडिशन करते हैं अभी, 34 प्लस 21, तो ये हो गया 55। इसी फॉर्मेट में आपको percentage निकालने हैं। आई होप आपको राउंड ऑफ वाला कंसेप्ट समझ आया होगा। फ्रेंड्स अभी हमने देखा असाइनमेंट, थ्योरी के मार्क कैसे निकालते हैं। अभी हम देखेंगे Practical, Project, Internship के percentage कैसे निकालते हैं। फ्रेंड आपको जो नीचे रेड कलर में जो कोर्स दिख रहे हैं वो Practical, Internship और Project के मार्क्स है। यहाँ पे सिंपली पैटर्न फॉलो होता है। आपको यहाँ 70%, 30% वाला फॉर्मेट, अ, फॉलो नहीं करना पड़ेगा। यहाँ पे आपको आउट ऑफ 100 जितने मार्क मिले उतना ही लिखना पड़ेगा। सपोज आपको 100 आउट ऑफ 92 मार्क मिले तो आपके 92 मार्क हो गए, अगर 96 मिले तो 96 हो गए। इन सब की एडिशन करके हम percentage निकाल सकते हैं। इन सब की एडिशन हो गई 1042 और, अ, यहाँ पे टोटल कोर्सेस है 13, सो 1042 डिवाइडेड बाय 13, तो ये आ गया 18.15 इक्वल टू 80%। सो फ्रेंड इस तरह से आप percentage निकाल सकते हो।